Everyone, welcome to my channel. मैं ज़ोया, अस्सलाम वालेकुम। आज की रेसिपी है विंटर स्पेशल में mixveg लेकर आई हूँ, बहुत ही इजी, यम्मी और शादियों वाली। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, बहुत जल्दी से हम बनाते हैं इसे। तो ये मैं बनाने जा रही हूँ देसी घी में, क्योंकि देसी घी में अगर आप कोई भी चीज़ बनाते हैं, कोई भी डिश बनाते हैं, उसका टेस्ट ही अलग हो जाता है, उसका टेस्ट ही अपना आता है। तो यहाँ मैंने एक बड़ा चम्मच देसी घी का लिया है। जैसे ही घी पूरे अच्छे तरीके से मेल्ट हो जाएगा, गैस का फ्लेम मैंने अभी स्लो रखा है क्योंकि देसी घी को कभी पकाना नहीं चाहिए, ना ऑलिव ऑयल को। तो यहाँ मैंने दो हरी इलायची ली है, दो लौंग मैं लूँगी और थोड़ा सा ही ज़ीरा लूँगी मैं। ज़्यादा ज़ीरा नहीं डालेंगे, नहीं तो ज़ीरा ज़ीरा ही होता है मुंह में, तो थोड़ा सा ज़ीरा लिया है मैंने। जैसे ये सोटे होगा तो मैं इसमें प्याज डाल दूँगी। प्याज को मैंने चॉप करा है, मैंने एक बड़ी प्याज ली है जिसको मैंने बारीक बारीक चॉप करके रखा है। प्याज मैं ज़्यादा अपनी सब्ज़ी में नहीं डालती हूँ क्योंकि प्याज से क्या होता है, उसका टेस्ट अलग ही हो जाता है, फिर प्याज का ही टेस्ट आता है सारा, सब्ज़ी का आता ही नहीं है। तो प्याज हमेशा जब भी आप कोई भी सब्ज़ी बनाने जा रहे हैं तो उसके हिसाब से ही बनाएं, ये ना हो कि सब्ज़ी कम हो और प्याज ही प्याज ज़्यादा हो। तो प्याज मेरी पिंकिश हो चुकी है, सॉफ्ट हो चुकी है। तो अब मैं इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डालूँगी, वो मैं डालूँगी एक से डेढ़ चम्मच के करीब, ताकि जो भी सब्जियां हम डाल रहे हैं उसकी बादी जो होती है, कई सब्जियों की बादी हो जाती है, किसी किसी को गैस बनने लग जाती है, तो लहसुन अदरक डालें आप, उसमें हींग डालें ताकि उसकी बादी का असर जो होगा वो ख़त्म हो जाए। तो यहाँ मैंने एक से डेढ़ चम्मच के करीब लहसुन अदरक डाला है और इसको अच्छे तरीके से सोटे करेंगे सिर्फ खाली थर्टी सेकेंड के लिए, क्योंकि लहसुन अदरक बहुत जल्दी ही मिक्सअप हो जाता है प्याज के अंदर, मसालों के अंदर। तो यहाँ लहसुन अदरक हमारा सोटे हो चुका है अच्छे तरीके से। तो यहाँ मैंने हरी मिर्च डाली है, दो से तीन मैंने हरी मिर्च ली है। मैं हरी मिर्च हमेशा पहले ही डालती हूँ, बाद में नहीं डालती हूँ, क्योंकि हरी मिर्च का जो फ्लेवर होता है और जो उसकी स्मेल होती है वो जो हम प्याज वगैरह ये मसाले जो डालते हैं तब तेल में, घी में, आप ये भी कर सकते हो कि जब घी डालें तभी आप हरी मिर्च डाल दें। अब मैंने इसमें आलू डाले हैं। आलू कई बार क्या होता है पके हुए आते हैं ज़्यादा, तो जो सही से गलते नहीं हैं, पकते नहीं हैं। तो मैंने यहाँ पे सबसे पहले आलू और मटर, इनको मैं प्याज के साथ में, लहसुन अदरक हरी मिर्च के साथ में मिक्स करूँगी, ताकि कुछ भी अगर कसर रहती कच्चेपन की तो वो अच्छे तरीके से गल जाए, पक जाए। तभी मैंने आलू और मटर जो है वो हमेशा पहले ही डाल के मैं फ्राई करती हूँ। तो आलू हल्के से अच्छे से मेरे लगेगा कि हाँ ब्राउन हो चुके हैं, टमाटर भी अच्छे से, सॉरी मटर भी मेरे अच्छे से गल गए हैं। तो अब मैं इसमें बाकी की चीज़ें डालूंगी, बाकी के मसाले डालना शुरू करूंगी। तो यहाँ आलू मुझे लग रहा है कि ब्राउन ब्राउन से हो गए हैं। तो अब मैंने यहाँ पे नमक डाला है एक से डेढ़ चम्मच के करीब, एक चम्मच मैंने धनिया पाउडर, एक चम्मच मैंने यहाँ पर लाल मिर्च कुटी हुई डाली है और आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच ही मैंने हल्दी डाली है। ये टीस्पून का जो होता है मसाले का मेरा थोड़ा कम साइज़ है, तो आप अपने हिसाब से देखें, आपके टीस्पून के हिसाब से। और एक चम्मच मैंने ज़ीरा पाउडर डाला है, भुना कूटा ज़ीरा जो होता है मेरा, वो मैंने डाला है। तो अब हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। आप देख रहे हैं कि मैंने और सब्जियां नहीं डाली और वेजिटेबल्स नहीं डाले हैं। अभी सिर्फ मैं आलू और मटर को ही फ्राई कर रही हूँ, उसी को ही पका रही हूँ, ताकि वो सब्ज़ी मेरी सबसे ज़्यादा इन्हीं में ही टाइम लगता है गलने में। तो यहाँ मैंने कड़ी पत्ता भी डाला है। कड़ी पत्ता मैंने अभी डाला है क्योंकि अगर आप पहले डाल देते हो तेल में तो वो जल जाता है, तो उसका फ्लेवर अब आएगा। तो यहाँ मैंने एक टमाटर को कद्दूकस करके वो मैंने इसमें डाला है। कम से कम मटर आलू को मैंने और मसालों को चलाते हुए मैंने पाँच मिनट तक अच्छे तरीके से मसाला भुना, फिर उसके बाद डाला मैंने। अब यहाँ मैंने शिमला मिर्च, गाजर, गोभी ये सब मैंने लिया है, बीन्स मैंने लिया है। इन सबको अच्छे तरीके से मैंने वॉश करके रख लिया था, स्ट्रेन कर लिया था। अब मैं इन सबको मिक्स करूँगी, अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे हल्के हाथ से, ताकि कोई भी सब्ज़ी हमारी टूटे वूटे नहीं। तो यहाँ गैस का फ्लेम मैंने अब हाई करा है, मैंने स्लो कर दिया था जब हमने मसाले डाले थे। तो अब इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। अब इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे सिर्फ खाली थर्टी सेकंड के लिए, एक मिनट के लिए। अब इसमें पानी डालना है, हमने इसको ड्राई बनाना है। देखिए गाजर भी पानी छोड़ेगा, गोभी भी पानी छोड़ेगी। तो अब हम इसमें सिर्फ खाली एक चम्मच डेढ़ चम्मच के करीब मैंने पानी डाला है, ज़्यादा पानी नहीं डाला है। अब मैं इसमें विसल लगा देंगे, सीटी लगा देंगे। सिर्फ खाली मैं एक से डेढ़ सीटी के हिसाब से ही मैं लगाऊंगी, क्योंकि मुझे पता है कि गोभी भी जल्दी गल जाती है, गाजर भी, और मटर तो हमारे ऑलरेडी गल चुके हैं मसाले के साथ में, और आलू भी। तो यहाँ शिमला मिर्च तो ज़्यादा टाइम नहीं लगा था गलने में, और ना ही बीन्स। तो यहाँ मुझे नमक थोड़ा कम लग रहा था, आपको भी अगर लगे तो आप नमक इस पॉइंट पे चेक कर लें। तो नमक मैंने डाल दिया, आधा चम्मच और डाला है। आप अपने हिसाब से मसाले कम बढ़त कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है, पानी थोड़ा सा डालकर अब मैं इसमें सीटी लगा दूँगी। बिल्कुल स्लो फ्लेम पे मैंने रख दिया है, प्रेशर कुकर की लीड लगा दी है और देखते हैं एक से डेढ़ सीटी के बाद में। और मैंने इसकी स्टीम में ही छोड़ दिया था। तो यहाँ देखिए सब्ज़ी हमारी बहुत अच्छे तरीके से गल चुकी हैं, पक चुकी हैं। तो अब मैं इसमें ऊपर से थोड़ा सा कस्तूरी मेथी डाल रही हूँ, ड्राई करके मैंने डाला है। अब मैं इसको चलाऊंगी और गैस का फ्लेम मेरा हाई है। तो यहाँ कस्तूरी मेथी का एक अलग ही टेस्ट आता है। आप जैसे दाल बनाते हैं या एग करी बना रहे हैं, मटर पनीर बना रहे हैं, उसमें भी अगर आप डालेंगे कस्तूरी मेथी तो बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ मैं अब इसको बिल्कुल स्लो फ्लेम पे दो मिनट के लिए मैंने ढक के रखा है। और यहाँ देखिए सब्ज़ी हमारी गल चुकी है, क्योंकि कस्तूरी मेथी डाली थी मैंने इसलिए। तो यहाँ देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, देखिए गल चुकी है सब्ज़ी हमारी। तो अब मैं इसको ढक के रख दूँगी और हरा धनिया डाल देंगे और फिर इसको वह हम इसको सर्व करते हैं।
तो यहाँ देखिए हमारी सब्ज़ी अच्छे तरीके से गल गई है, बहुत यम्मी बनी है, बहुत यम्मी खुशबू आ रही है। आप भी मुझे बताएं कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी। बिल्कुल नए तरीके से मैंने बनाई है, आप किस तरीके से बनाते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें। मिलती हूँ अगली वीडियो में बहुत जल्द। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, हैप्पी विंटर।